राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, ऐसी अपडेट्स मिल रही है कि MUMBAI अहमदाबाद सेक्शन पे ट्रेन जो है 160 KMPH पे जो है चलने वाली है बहुत जल्द। और दोस्तों, मार्च के महीने तक में ही इस सेक्शन के ऊपर 160 KMPH वाली ट्रेनें जो है शुरू हो जाएंगी। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी मुद्दे पर जो है डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट सारी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को मिशन रेल रफ्तार वाली वीडियो के अंदर बताया था कि दिल्ली MUMBAI एंड दिल्ली हावड़ा, जिसको रेलवे जो है टारगेट बना रहा है कि वो 160 KMPH वाली ट्रेन यहाँ पे जो है चलाएगा। अब आपने अगर मिशन रेल रफ्तार वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसको देख सकते हैं। अब दोस्तों, उसी के अंदर एक अपडेट आई है कि जो आपको MUMBAI से अहमदाबाद वाला सेक्शन है वहाँ पे 160 KMPH वाली ट्रेनें जो है चलने वाली हैं। देखिए दोस्तों, इसमें एक कैच ये है कि ट्रेनें जो है वो MUMBAI से लेकर अहमदाबाद तक 160 नहीं चलने वाली है। ट्रेनों का जो सेक्शन को अपग्रेड किया जा रहा है, जो 160 कैपेबल किया जा रहा है, वो विरार से लेकर के वडोदरा तक के सेक्शन को जो है किया जा रहा है। देखो, MUMBAI अहमदाबाद जो है ना वो पूरा लगभग 500 किलोमीटर के आसपास का है। इसमें से 380 या 390 किलोमीटर के आसपास का जो सेक्शन है उसको 160 KMPH जो है कैपेबल किया जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले इस पूरे सेक्शन के अंदर Vande Bharat Express और शताब्दी एक्सप्रेस को जो है 160 पे चलाया जाएगा और उसके बाद क्या जो है रिजल्ट निकल के आएंगे और फिर कहीं जाके और LHB ट्रेन्स को जो है यहाँ पे 160 KMPH पे जो है इस सेक्शन में चलाया जाएगा। जैसे ट्रेन यहाँ पे 160 पे चलना शुरू हो जाएंगी तो लगभग 30 मिनट्स के आसपास का जो है टाइम बच पाएगा। देखिए, यहाँ पे हमको एक चीज़ समझनी पड़ेगी अच्छे से। जब MUMBAI सेंट्रल से ट्रेन निकलती है दोस्तों, तो MUMBAI सेंट्रल से लेके विरार तक का जो सेक्शन है वो एक सबअर्बन वाला सेक्शन है और इस पूरे सेक्शन के अंदर ट्रेनों की स्पीड जो है वो इंक्रीज नहीं की जाएगी। मतलब ट्रेन वही 100 110 वाली जो स्पीड लिमिट में चलती है उसी में चलेंगी। Because दोस्तों यहाँ पे होता है लोकल ट्रेन का कंजेशन, तो यहाँ पे ट्रेन को एक बड़ी लेवल की क्लियरेंस देना थोड़ा मुश्किल जो हो जाता है, तो ये नहीं किया जा रहा है। विरार के बाद ही ये गाड़ियाँ जो है 160 के ऊपर दौड़ना जो है शुरू करेंगी। अब ये जो प्रोजेक्ट है ना, मतलब 160 पे ट्रेनों को चलाना दिल्ली MUMBAI सेक्शन के ऊपर, ये दो स्टेजेस में किया जा रहा है। पहली स्टेज तो जो अभी एक्टिव होने वाली है विरार से लेके वडोदरा तक की, और दूसरी स्टेज है दोस्तों वडोदरा से लेके नागदा तक की। दोस्तों जो विरार से लेके वडोदरा तक का सेक्शन है वो है 390 किलोमीटर का, और वडोदरा से फिर आगे नागदा तक वाला सेक्शन है ये टोटल मतलब दोनों स्टेजेस मिलाकर के हो जाती है 694 किलोमीटर। लगभग 1400 किलोमीटर के आसपास जो है दिल्ली MUMBAI सेक्शन होता है। तो जैसे ये दो स्टेज 160 KMPH capable हो जाएंगे तो हम ये कह सकते हैं कि दिल्ली MUMBAI के रास्ते का आधा जो हिस्सा है वो 160 के लिए जो है तैयार हो जाएगा। लेकिन दो बातों का ध्यान रखना कि दो ऐसे पूरे सेक्शन के अंदर इलाके हैं जहां पे स्पीड को 160 नहीं किया गया है। एक हम डिस्कस कर चुके हैं MUMBAI का जो सबअर्बन है वो, और दूसरा गोधरा से लेके रतलाम के बीच में पड़ने वाला एक घाट सेक्शन।
यहाँ पे भी ट्रेनों को 160 के नहीं चलाया जाएगा बिकॉज वहाँ पे बहुत हाई स्टीप जो है कर्व आते हैं, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, काफ़ी बड़े बड़े जो कर्व आते हैं तो वहाँ ट्रेनें तेज़ नहीं चल सकती। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो पूरा सेक्शन को 160 पे करा गया है ना, इसके लिए किया क्या क्या गया है। सबसे पहले दोस्तों ट्रैक्स को अपग्रेड किया गया है। यहाँ पे जो 52 केजी वाली रेल्स होती है उनको हटा करके 62 केजी वाली रेल्स को डाला गया है, मतलब हाई डेंसिटी वाली ट्रैक जो होते हैं, पटरियाँ जो होती हैं वो डाली गई हैं, जिससे ट्रेनें ज़्यादा स्टेबल रहें, मतलब जो जब वो हाई स्पीड पे चले तो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस ना हो और वो स्टेबिलिटी एक मेंटेन कर पाए। दूसरी चीज़ दोस्तों, सेक्शन के ऊपर जितने भी T S R and P S R हैं, temporary speed restriction and permanent speed restrictions, इन सबको जितना हो सके हटा दिया गया है, जिससे कि जो 160 KMPH है ना वो कांस्टेंट मिल सके। अब देखो, जो आपका दिल्ली आगरा सेक्शन है, मैं यूँ कह सकता हूँ जो हमारा दिल्ली आगरा सेक्शन है, वहाँ पे जो 160 KMPH वाली जो है ना बातचीत की 160 पर ट्रेन चलती है, सच पूछो तो वो एक नाम का 160 KMPH है। हार्डली 50 किलोमीटर का भी सेक्शन नहीं है ऐसा जहाँ पे ट्रेन 160 पे चल पाती है, बिकॉज ऑफ यही रीजंस है कि वहाँ पे T S R P S R बहुत ज़्यादा है, कर्व्स वगैरह भी कुछ जगहों पे हैं, जैसे कोसी कला पे एक कर्व है, वहाँ गाड़ियाँ धीरे होती हैं, मथुरा पे गाड़ियाँ के आसपास जो है ट्रेनों को धीरे होना पड़ता है। तो रेलवेज़ ने यहाँ पे ये चीज़ सीखी कि भाई 160 KMPH करना तो एक चुनौती है ही है, उसमें आपको कांस्टेंट 160 KMPH करना कराना बहुत ज़रूरी है। आपको सेक्शन का जो, जो आप टाइम लिमिट कम करना चाहते हो, जो एंड गोल है पैसेंजर्स का टाइम कम लगे, वो तभी होगा जब आप कांस्टेंट 160 KMPH जो है करेंगे। दूसरा, इस कांस्टेंट 160 KMPH को अचीव करने के लिए इनको करना पड़ा ब्रिजेस को स्ट्रेंथन, मतलब कि जितने भी ब्रिज वगैरह के नीचे से ट्रेन गुजरती है वहाँ उन ब्रिजेस को मजबूत करना पड़ा। देखो, मैंने आपसे एक वीडियो में डिस्कस करा था ऑक्सीलेशन ट्रायल्स वाली कि T T S R P S R बनते कैसे हैं कुछ जगहों पे, हर एक जगह की बात नहीं कर रहा। जब ट्रेनें किसी ब्रिज के नीचे से गुजरती हैं तो वो जितनी स्पीड में गुजरेगी वो उतनी ज़्यादा वाइब्रेशन क्रिएट करेगी, ज़्यादा वाइब्रेशन क्रिएट होगी और वो बार बार क्रिएट होगी तो वो जो ब्रिज है उसकी स्ट्रेंथनिंग, मतलब उसकी जो मजबूती है वो वक्त के साथ कम होगी। तो इस चीज़ के ऊपर काम करना ज़रूरी है। यदि आप ट्रेनों की स्पीड को बढ़ा रहे हो, अभी तक एक ब्रिज के नीचे से जो ट्रेन थी मान लो वो 130 की स्पीड पे गुजरती थी, आप 30 किलोमीटर पर आवर से अगर स्पीड को बढ़ाओगे, अगर आप 160 पे वह ट्रेन चलाओगे तो वो और ज़्यादा उसका जो पूरा स्ट्रक्चर है वाइब्रेट करेगा, जिससे उसकी स्पैन लाइफ और कम होगी एंड कल को कोई एक्सीडेंट हो सकता है। तो उसके लिए आपको वहाँ के जितने भी ब्रिजेज हैं पूरे सेक्शन के, उनको भी जो है मजबूत करना पड़ेगा, अच्छा बनाना पड़ेगा, तब कहीं जाके आप ट्रेनों को जो है 160 पे चला पाएंगे। तो ये सारी बातचीत है पूरे इस सेक्शन को लेके। दो स्टेज में काम चल रहा है। पहली स्टेज आपकी मार्च में आ रही है, दूसरी स्टेज के ऊपर अभी कोई अपडेट नहीं है, बट वो भी जल्दी जो है हो जाएगा, उसका भी काम कंप्लीशन स्टेज के ऊपर है। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना रखते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक और वीडियो में। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर के दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।